हमारे प्रधान मंत्री नरेंटर मोधी मन की बात कर रहा हैं, चलिए आपको सुनाते हैं हमारे देश की विशालता और विबीदिता इसको याद करना, इसको नमन करना हर भारतिय को गर्व से भर देता है और इस विवित्ता के अनुभव का अवसर तो हमेशा ही अभिभूत कर देने वाला आनंद से भर देने वाला एक प्रकार से प्रेरणा का पुष्प होता है कुछ दिनों पहले मैंने दिल्ली के हुनरहाट में एक छोटी सी जगह में हमारे देश की विशालता, संस्कृती, परंपराओं, खानपार, अज्यजबातों के विवित्ताओं के दर्शन किये पारंपारिक वस्त्र, हस्तशिल्प, कालिन, बरतन, बांस, और पीतल के उत्पाद, पंजाब की फुलकारी, आंद प्रदेश का शांदाल लेधर का काम, तमुन्नाडू की खुपसुरत पैंटिंग्स, उत्तर प्रदेश के पीतल के उत्पाद, बधोई की कालिन, कश के कौ पाद्य यंत्र, अंगिनत बाते, समुचे भारत की कला और संस्कृत की जलक, वाकई अनोखी ही थी, और इनकी पीछे, सिल्पकारों की साधना, लगन, और अपने हुनर के पती प्रेम की कहानिया भी, बहुत ही इंस्पारिंग होती है, हुनर हाट में, एक दिव्यांग महिल की बाते सुनकर बड़ा संतोस हुआ, उन्होंने मुझे बताया, कि पहले वो फुटपार्ट पर अपनी पेंटिंग्स बेचती थी, लेकिन हुनर हाट से जुडने के बाद, उनका जीवन बदल गया, आज वो नकेवल आत्मनिर्भर है, बनकि उन्होंने, खुद का एक घर भी खरिद लिया है, हुनर हाट में मुझे कई और सिल्पकारों से मिलने और उनसे बादचित करने का उसर भी मिला, मुझे बताया गया है कि हुनर हाट में भाग लेने वाले कारीगरों में, पचास प्रतिशत से अधिक महिलाएं हैं, और पिछले तीन वर्ष्व में हुनर ह हाट कला के प्रदर्शन के लिए एक मन तो है ही है, साथ ही साथ यह लोगों के सपनों को भी पंख दे रहा है, एक जगह है जहां इस देश की विवित्ता को अन देखा करना असंभवी है, शिल्प खला तो है ही है, साथ साथ हमारे खान पान की विवित्ता भी है, वहाँ एक दोसा छोले भटूरे दाल बाटी खमन खाड़ विए नजाने क्या क्या था मैंने खुद भी वहां बिहार के स्वादिश लिटी चोखे का आनन लिया वरपूर आनन लिया भारत के हर हिस्से मैंसे मेले प्रदर्शन्यों का आविजन होता रहता है भारत को जानने के लिए भार असर बन जाता है आप न सिर्फ देश की कला और संस्क्रित से जुड़ेंगे भलकि आप देश की महंती कारिगरों की विशेसकर महिलाओं की समरुद्दे में भी अपना योगदार दे सकेंगे जरूर चाहिए मेरे प्यारे देश्वाशियों हमारे देश के महान परंपराए हमारे पूरवजों ने हमें जो विरासत में दिया है जो सिक्षा और दिक्षा हमें मिली है जिसमें जीव मात्र के प्रती दाया का भाव प्रकृती के प्रती अपार प्रेम ये सारी बाते हमारी सांस्क्रितिक विरासत है और भारत के इस वातावन का आतित लेने लिए दुन साल भारत आते हैं भारत पूरे साल कई माईगरेटर स्पीसिस का भी आश्चान बना रहता है और यह भी बताते हैं कि यह जो पक्षी आते हैं पांसो से भी जादा अलग-अलग प्रकार के और अलग-अलग इलाके से आते हैं पिछले दिनों घांदी नगर में कॉप 13 कन्वेंशन जिसमें इस विशेवर काफी चिंतन हुआ मनन हुआ मन्थन भी हुआ और भारत के प्रयासों की काफी सराना भी हुई साथ के यह हमारे लिए गर्व की बात है कि आने वाले तीन वर्षों तक भारत माइग्रेटरी स्पीसीज पर होने वाले कॉप कन्वेंशन के अध्यक्स्ता करेगा इस सबसर को कैसे उप्योगी बनाए इसके लिए आप अमने सुझाव ज़रूर भेजे कॉप कन्वेंशन पर हो रहे इस चर्चा के बीच मेरा ध्यान मेगाले से जुड़ी एक अहम जानकारी पर भी गया हाली में बायोलोजिस्ट ने मचली की एक ऐसी नई प्रजाति की खोज की है जो केवल मेगाले में गुफाओं के अंदर पाई जाती है माना जा रहा है कि यह मचली गुफाओं में जमीन के अंदर रहने वाले जल जीवों की प्रजाति की खोज में से सबसे बड़ी है यह मचली ऐसी गहरी और अंदेरी अंडरग्राउंड क्वेव्ज में रहती है जहां रोशनी भी शाहिद ही पहुच पाती है वज्यानिक भी इस बात से आश्चेरे चकीत है इतनी बड़ी मचली इतनी गहरी गुफाओं में कैसे जीवित रहती है यह एक सूखत बात है कि हमारा भारत और विशेश तोर पर मिगाल है एक दुरलब प्रजाती का घर है यह भारत की जय विविता को एक नया आयाम देने वाला है हमारे आसपास ऐसे बहुत सारे अजूबे हैं जो अब भी अन्डिस्कवर्ड है इन अजूबों का पता लगाने के लिए खोजी जुनुन जुनुरी होता है महान तमिल कवेत्री अव्वेयर ने लिखा है कटत कैमानवू कलादरू उलगलवू कटत कैमन अडव कलादत औला अडव इसका आर्थ है कि हम जो जानते हैं वह महच एक मुठी भर रेत है लेकि जो हम नहीं जानते हैं वह अपने आप में पूरे ब्रह्मान के समान है इस देश की विवित्ता के साथ भी ऐसा ही है जितना जाने उतना कम है हमारी बायो डावर्सिटी भी पूरी मानवता के लिए अनोखा खजाना है जिसे हमें संजोना है समरक्षित रखना है और एक्स्प्लोर भी करना है मेरे प्यारे युवा साथियों इन दिनों हमारे देश के बच्चों में युवाओं में साइंस और टेक्नोलोजी के प्रती रुची लगातार बढ़ रही है अंतरीक्ष में रिकोर्ड सेट्रिलाइट का प्रक्षेपन नईने रिकोर्ड नईने एमिशन हर भारतिये को गर्व से भर देते हैं जब मैं चंद्रियान टू के समय बैंगलूरू में था तो मैंने देखा था कि वहाँ उपस्तित बच्चों का उत्सा देखते ही बनता था निंद का नाम और निशान नहीं था एक प्रगार से पूरी रात वो जागते रहे उनमें साइंस टेक्नोलोजी और इनोविशन को लेकर जो उत्सुकता थी वो कभी हम भूल नहीं सकते हैं बच्चों के युवाओं के इसी उत्सा को बढ़ाने के लिए उनमें साइंटिफिक टेंपर को बढ़ाने के लिए एक और वेवस्ता शुरू हुई है अब आप स्री हरी कोटा से होने वाली रॉकेट लाँचिंग को सामने बैठ कर देख सकते हैं हाली में इसे सब के लिए खोल दिया गया है बिजिटर गैलेरी बनाई गई है जिसमें दसदार लोगों के बैठने की वेवस्ता है इसरों की वेबसाइट पर दिये गए लिंक के जरिये ऑनलाइन बुकिंग भी कर सकते हैं मुझे बताया गया है कि कई स्कूल अपने विद्यार्थियों को रोकेट लाँचिंग दिखाने और उन्हें मोटिवेट करने के लिए टूर पर भी ले जा रहा है मैं सभी स्कूलों के प्रिंसिपाल और सिक्षकों सा अग्रह करूँगा कि हाने वाले समय में वेश का लाब जरूर उठाए साथियों मैं आपको एक और रोमांचिक जानकारी देना चाहता हूँ मैंने नमो एप पर जारखन के दनबात के रहने वाले पारस का कमेंट पढ़ा पारस चाहते हैं कि मैं इसरों के यूवीका प्रोग्रेम के बारे में यूवा साथियों को बताऊ यूवाओं को साइंस से जोडने के लिए यूवीका इसरों का एक बहुती सरहानिय प्रयास है 2019 में यह कारकम स्कूली स्टूडन्स के लांच किया गया था यूवीका का मतलब है यूवा विज्ञानी कारकरम यह कारकम हमारे वीजन जय जवान जय किसान जय विज्ञान जय अनुसंधान के अनुरूप है इस प्रोग्रेम में अपने एक्जाम के बाद छुट्टियों में स्टूडन्स इसरों के अलग अलग सेंटर्स में जाकर स्पेस टेकनोलोजी स्पेस साइंस और स्पेस अप्रिकेशन के बारे में सीखते हैं आपको यदि यह जानना है ट्रेनिंग कैसी है किस प्रकार की है कितनी रोमांचक है पिछली बार जिनोंने इसको एटेंड किया है उनके एक्ष्पिरियंस अवश्य पढ़े आपको खुद अटेंड करना है तो इसरो से जुड़ी युविका की वेबसाइट पर जाकर अपना रजिस्ट्रेशन भी करा सकते हैं मेरे युवासाथियों मैं आपके लिए बताता हूँ वेबसाइट का नाम लिख लिजिए और जुरूर आज ही विजिट किजिए www.ubica.isro.gov.in लिख लिए आना मेरे पैरे देशवासियों 31 जनवरी 2020 को लदाग की खुबसरत वादियां एक एहतियासिक घटना की गवावनी लेके कुशोक बकुला रिमपोचे एरपोर्ट से भारतियों वायु सेना के AN-32 विमान ने जब उडान भरी तो एक नया इतिहास बन गया इस उडान में 10% इंजिन बायो जैट फ्यूल का मिश्रन किया गया था ऐसा पहली बार हुआ जब दोनों इंजिनों में इस मिश्रन का इस्तिमाल किया गया यही नहीं लेके जिस हवाई अड़े पर इस विमान ने उडान भरी वह नकेवल भारत में बलकि दुनिया में सबसे उचाई पर स्थित एरपोर्ट में से एक है खास बात यह है कि बायो जैट फ्यूल को नौन एडिबल टी बॉन ओल्स से तयार किया गया है इसे भारत के विविन आदिवासी इलाकों से खरीद दे जाता है इन प्रयासों से नकेवल कारवन के उस सरजन में भी कमी आएगी बलकि कच्चे तेल के आयात पर भी भारत के निर्फरता कम हो सकती है मैं इस बड़े कारे में जुटे सबी लोगों को बढ़ाई देता हूँ विशेश रुप से CSIR Indian Institute of Petroleum देरादूल के विज्यानिकों को जिन्होंने बायो फ्यूल से विमान वड़ाने की तकनीक को संभव कर दिया उनका ये प्रयास मेकिन इंडिया को भी ससक्त करता है मेरे प्यारे देश स्वासियों हमारा नया भारत अब पुरानी अप्रोच के साथ चलने को तयार नहीं है खास तोर पर न्यू इंडिया की हमारी भेने और माताएं तो आगे बढ़कर उन चुनोदियों को अपने हाथों में ले रही हैं जिन से पूरे समाज में एक सकारात्मक परिवर्तन देखने को मिल रहा है बिहार के पुर्णिया की कहानी देश भर के लोगों को प्रेणा से भर देने वाली है ये वो इलाका है जो दसकों से भाड की त्रासदी से जूजता रहा है ऐसे में यहां खेती और आएक के अन्य संसाधनों को जुटाना बहुत मुश्किल रहा है मगर इनी परिश्थितियों में वुर्णिया की कुछ महिला उने एक अलग रास्ता चुना साथियों पहले इस इलाके की महिला है शहतूत या मलवरी के पेड़ पर रेश्थम के किडों से कोकून तयार करती थी जिसका उने बहुत मामूली दाम मिलता था जबकि उसे खरीदने वाले लोग इनी कोकून से रेश्थम का धाका बना कर मोटा मुनाफा कमाते थे लिकन आज पुर्णिया की महिलाओं ने एक नई शुरुवात की और पूरी तस्वीर ही बदल करके रख दी इन महिलाओं ने सरकार के सहयोग से मलबरी उत्पादन समू बनाए इसके बाद उन्होंने कोकून से रेश्थम के धागे तयार किये और फिर उन धागों से खुदी साडिया बनवाना भी शुरू कर दिया आपको जानकर के हरानी होगी कि पहले जिस कोकून को बेच कर मामूली रिकम मिलती थी वही अब उससे बनी साडिया हजारों रुपियों में बीक रही है आदर्स जिवी का महिला मलबरी उत्पादन समू की दिदियों ने जो कमाल की है उसका असर अब कई गावों में देखने को मिल रहा है पुर्णिया के कई गावों के किसान दिदियां अब न केवल साडियां तियार करवा रही हैं बलकि बड़े मेलों में अपने स्टॉल लगा कर बेज भी रही है एक उदारण कि आज की महला नई शक्ति नई सोच के साथ किस तरह नए लक्षों को प्राप्त कर रही है मेरे पैरे देश वासियों हमारे देश की महलाओं हमारे बेटियों की उद्दम शिलता उनका सास हर किसी के लिए गर्व की बात है अपने आसपास हमें अनेकों ऐसे उदाहन मिलते हैं जिनसे पता चलता है कि बेटियां किस तरह पुरारी बंदिसों को तोड रही है नई उचाई प्राप्त कर रही है मैं आपके साथ बारा साल की बेटी काम्या कार्तिकेन की उपलब्दी की चर्था जरूर करना चाहूंगा काम्या ने सिर्फ बारा साल की उम्र में ही माउंट एकोन कागुआ उसको फतेह करने का कारनामा कर दिखाया है यह दक्षिन अमेरिका में एंडीज परवद की सबसे उची चोटी है जो लगबग साथ हजार मीटर उची है हर भारतियों को यह बात चूँ जाएगी कि जब इस महिने की शुरुवात में काम्या ने चोटी को फतेह किया और सबसे पहले वहां हमारा तिरंगा फैराया मुझे यह भी बताया गया है कि देश को गवरवानवित करने वाली काम्या एक नए मिशन पर है जिसका नाम है मिशन साहस इसके तहट वो सभी महाद्विपों की सबसे उची चोटियों को फतर करने में जुटी है इस अभ्यान में उसे नौर्थ और साउथ पोर्स पर स्की भी करना है मैं काम्या को मिशन साहस के लिए अपनी शुब कामनाई देता हूँ वैसे काम्या की उखलब्दी सभी को फिट रहने के लिए प्रेजित करती है इतनी कम उम्र में काम्या जिस उचाई पर पहुँची है उसमें फिटनेस का भी बहुत बड़ा योगदान है अनेशन दाट इज फिट विल बी अनेशन दाट इज हिट आनि जो देश फिट है वो हमेशा हिट भी रहेगा वैसे आने वाले महिनों तो एडवेंचर स्पॉट्स के लिए भी बहुत उपयुक्त है भारत की जियोग्राफी ऐसी है जो हमारे देश में एडवेंचर स्पॉट्स के लिए धेरों अवसर प्रदान करती है एक तरब जहां उंचे उंचे पाड़ है तो वहीं दूसरी तरब दूर दूर तक फैला लेगिस्तान है एक और जहां गने जंगलों का बसे रहा है तो वहीं दूसरी और समुद्र का असीम विस्तार है इसलिए मेरा आप सबसे विशेश आगरा है कि आप भी अपनी पसंद की जगद अपने रूची की एक्टिविटी चूने और अपने जीवन को एडवेंचर के साथ जुरूर जोड़े जिंदगी में एडवेंचर तो होना ही चाहिए न वैसे साथियों बारा साल की बेटी कामिया की सफलता के बाद आप जब 105 वर्स की भागिरती अम्मा की सफलता की कहानी सुनेंगे तो और हैरान हो जाएंगे साथियों कुछ करगुजरना चाहते हैं तो पहली शर्त यही होती है कि हमारे भीतर का विद्यार्थी कभी मरना नहीं चाहिए हमारी 105 वर्स की भागिरती अम्मा हमें यही प्रेणा देती है अब आप सोच रहे होंगे कि एक भागिरती अम्मा कौन है भागिरती अम्मा केरल के कौलम्म में रहती है बहुत बच्पन में ही उन्होंने अपनी मा को खो दिया छोटी उम्र में शादी के बाद पती को भी खो दिया लेकिन भागिरती अम्मा ने अपना होसला नहीं खोया अपना जज़वा नहीं खोया दस साल से कम उम्र में उन्हें अपना स्कूल छोड़ना पुड़ा था 105 साल की उम्र में उन्होंने फिल स्कूल शुरू किया पढ़ाई शुरू की इतनी उम्र होने के बावजूद भागेराथी अम्मा ने लेवल 4 की परिक्षा दी और बड़ी बेसबरी से रिजल्ट का इंतजार करने लगी उन्होंने परिक्षा में 75 प्रतिशत अंक प्राप्त किये इतना ही नहीं गणित में तो सत प्रतिशत अंक हासिल किये अम्मा अब और आगे पढ़ना चाहती है आगे की परिक्षाएं देना चाहती है जाहिर है भागे रथी अम्मा जैसे लोग इस देश की ताकत है प्रेणा की एक बहुत बड़ी स्रोथ है मैं आज विशे सुप से भागे रथी अम्मा को परनाम करता हूँ साथियों जीवन के विपरित समय में हमारा होसला हमारी इच्छा सकती किसी भी परिस्थिती को बदल देती है अभी हाल ही में मैंने मिडिया में एक ऐसी स्टोरी पड़ी जिसे मैं आप से जरूर शेयर करना चाहता हूँ ये कहानी है मुरादाबाद के हमीरपूर गाउं में रहने वाले सलमान की सलमान जन्म से ही दिव्यान है उनके पैर उन्हें साथ नहीं देते है इस कठनाए के बावजुद भी उन्होंने हार नहीं मानी और खुद ही अपना काम शुरू करने का फैसला किया साथी ये भी निश्चे किया कि अब वो अपने जैसे दिव्यान साथियों की मदद भी करेंगी फिर क्या था सल्मान ने अपने ही गाव में चपल और डिटरजन बनाने का काम शुरू कर दिया देखते ही देखते हुनके साथ तीस दिव्यान साथी जुड़ गए आप ये भी गौर करिए कि सल्मान को खुद चलने में दिक्कत थी तीस दिव्यान ने दूसरों का चलना आसान करने वाली चपल बनाने का फैसला किया खास बात ये है कि सल्मान ने साथी दिव्यान जनों को खुदी ट्रेनिंग दी अब ये सब मिलकर मैनिफेक्टरिंग भी करते हैं और मार्केटिंग भी अपनी महनत से इन लोगों ने न केवल अपने लिए रोजगार स्वनिशित किया बलकि अपनी कमपनी को भी प्रफिट में पहुचा दिया अब ये लोग मिलकर दीन भर में डेड़ सो जोड़ी चपले तयार कर देते हैं इतना ही नहीं सलमान ने इस साल सो और दिव्यांगों को रोजगार देने का संक्र भी लिया है मैं इन सब के होसले उनके उद्यम सिल्ता को सैलिट करता हूँ ऐसी ही संकल प्रशक्ति गुजरात के कच इलाके में अजरख गाउं के लोगों ने भी दिखाई हैं साल 2001 में आये विनाशकादी भूकम के बाद सभी लोग गाउं छोड रहे थे तभी इसमाईल खत्री नाम के सक्ष ने गाउं में ही रहे कर अजरख प्रिंट की अपनी पारमपरिक कला को सहजने का फैसला लिया फिर क्या था देखते ही देखते प्रकृती के रंगों से बनी अजरख कला हर किसी को लुभाने लगी और ये पूरा गाउं हस्त सिल्व की अपनी पारमपरिक वीधा से जूड गया गाउं वालों ने न केवल सेंक्रो वर्ष पुरानी अपनी इस कला को सहजा बलकि उसे आधुनिक फैसन के साथ भी जोड दिया अब बड़े बड़े डिजाइनर बड़े बड़े डिजाइन समस्तान अजरख प्रिंट का इस्तमाल करने लगे है गाउं के परिश्णमी लोगों की वज़े से आज अजरख प्रिंट एक बड़ा ब्रेंड बन रहा है दुनिया के बड़े खरिदार इस प्रिंट की तरफ आकरशित हो रहे हैं मेरे पहरे देशवाचियों हाली में देश भर में महाशिवरात्री का पर्व मनाया गया है भगवान शीव और माता पारवति का अशिरवाद देश की चेतना को जागृत किये हुए है महाशिवरात्री पर भोले बाबा के अशिरवाद आप पर बना रहें आपके हर्मना कामना शीव जी पूरी करें आप उर्जावान रहें स्वस्त रहें सुके रहें और देश के प्रति अपने कर्तव्यों का पालन करते रहें साथ क्यों महासिवरात्र के साथ ही वसंत रूत्य के आभावी दिनों दिन अब और बढ़ती जाएगी आने वाले दिनों में होली का भी त्योहार है इसके तुरंद बात गुडी पड़वा भी आने वाला है नवरात्री का परवभी के साथ जुड़ा हुआ होता है राम नौमी का परवभी आएगा परवव और त्योहार हमारे देश में सामाजिक जीवन का अभिन्य हिस्सा रहे हैं हर त्योहार के पीछे कोई ने कोई ऐसा सामाजिक संदेश छिपा होता है जो समाज को ही नहीं पूरे देश को एकता में बांगत रखता है होली के बाद चैतर शुक्ल प्रतिविदा से भारतिय विक्रमी नववर्ष की शुरुवाद भी होती है उसके लिए भी भारतिय नववर्ष की भी मैं आपको अग्रीम शुबकामनाई देता हूँ मेरे प्यारे देश वासियों अगली मन की बात तक तो मुझे लगता है कि शायद विद्यार सी परिक्षा में व्यस्त होंगे जिनकी परिक्षा पुरी हो गई होगी वो मस्त होंगे जो व्यस्त है जो मस्त है उनको भी अनेक अनेक शुबकामनाई देते हुए आईए अगली मन की किने बात के लिए अने नई बातों को ले करके फिर से मिलेंगे बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार तो आप सुन रहे थे प्रधानमंतरी नरेंद्र मोदी की मन की बात जिसमें प्रधानमंतरी नरेंद्र मोदी इने कई एहम बातों की चर्शा की है, हुनरहाट की तारीफ करते हुए बताया कि किस तरीके से हमारे देश में एकता नजर आता है, अलग-अलग राज्यों की तारीफ की है, बिहार की निटी चोखा की तारीफ की है, हुनरहाट की तारीफ करते हुए मिगाले की गुफा की मच को उन्होंने आज यहाँ पे सभी के साथ साजा किया कि जब वो चंद्रयान के लॉंचिंग में बैंगलोर गए थे तो वहाँ पे किस तरीके से युवाओं में रुज़ान नजर आ रहा था उसकी भी चर्चा की है साथी साथ स्पेस टेक्नोलाजी स्पेस टेक्नोलाजी की भी चर्चा करते वे विधान मंत्रे नरेल रुमोदी ने कई बाते कही और आखर में सभी को आने वाले पर्व की शुब कामनाई भी दी है